गौरेक यदि ये बराबर 1 है A-P-T बराबर 27 है तो A-P-I-N-T बराबर क्या होगा ओप्शन में दिया है 44, 41, 42, 50 इसको कैसे मारेंगे पहले ओप्शन पहले निकलेंगे कि एक कमान कितना दिया है एक दिया है तो पहले निकलेंगे A-P-T A-P-T निकलेंगे तो पहले निकलेंगे कि A-P A-P कितना है पहले निकलेंगे आप तो ब निकलेंगे A-A कितना पर है आप पहले निकलेंगे T-T कितना पर है सबसे पहले निकलेंगे सबसे पहले निकलेंगे तो चलेंगे वण माला के करम अस्थान के अनुसार क्रम अस्थान की अनुसार सबसे पहले निकलेंगे फिर T को सबसे पहले निकले से पहले वड़माला के क्रम अस्थान में रखेंगे अब देखेंगे कि A पहले निकालेंगे एफ, एफ कितना पर है निकालेंगे पहलेंगे पलास, एक इतना नमबर पर है, फिर निकालेंगे टी, टी कितना पर है, एफ को गिनेंगे तो छे नमबर पर आएगा, एक को गिनेंगे तो एक नमबर पर आएगा, आटी को गिनेंगे तो वीस नमबर पर आ तो 20 गो अच्छे कितना होता है 26 26 कितना हो जाएगा 27 इसका मतलब है कि ये फिर टी आएगा 27 नमबर पर तो हमको निकलना है कि ये फिर आई इंठी क्या होगा अब निकलेंगे एफ एफ कितना नमबर पर है 6 नमबर पर पलास एक इतना नमबर पर है एक नमबर पर एक नमबर पर फिर निकलेंगे पलास आई आई कितना नमबर पर है तो 9 नमबर पर इसके बीच में पलास दे देंगे एन कितना निकलेंगे टी, टी कितना नमबर पर है, तो टी है, एन निकलना है पले, पले एन निकलेंगे, एन है कितना नमबर पर, तो एन है 14 नमबर पर, बीच में क्या डालेंगे, प्लस, टी को पर है, तो टी कितना नमबर पर है, तो टी नमबर है, 20 नमबर, अब सब को पहुलेंगे 20 14 9 16 को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा 50 एक और मतलब हो जाएगा यह कि एफ ए आई एंटी का मान हो जाएगा 50 option में मरेंगे 50 तो सबसे पहले करमा वनमाला के करमास्तान में रखेंगे और एक का मान देखेंगे कि एक दिया है तो एफ एटी निकलना है तो एफ कितना पहुझेगा छेप एक इतना पहुझेगा एक पर टी कितना पहुझेगा 20 और सब को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा 27 तो एफ ए आई एंटी का मान निकलना है एफ 6 हो जाएगा यह वन हो जाएगा आई 9 हो जाएगा एन 14 हो जाएगा टी कितना हो जाएगा 20 और सब को जुर देंगे तो हो जाएगा पचास एकन मतलब एफे आइंटी हो जाएगा पचास नमबर पर हो जाएगा तो इसका ओप्सवाई होगा पचास नमबर